हेलो दोस्तों ईएफए लर्निंग के नए वीडियो में आज हम कैम्स के बारे में बात करेंगे। पिछले तीन चार महीनों में बहुत ही जबरदस्त रनअप रहा है कैम्स के स्टॉक का। आज दोस्तों डिविडेंड डिविडेंड को लेकर इंपॉर्टेंट डेट्स, कब पेमेंट होगा, सबके बारे में बात करेंगे, बिजनेस के बारे में समझेंगे, कंपनी के बारे में समझेंगे और कैम्स आपके पास है या आप लेने के बारे में सोच रहे हैं तो इंपॉर्टेंट चीजें कौन सी ध्यान में रखनी चाहिए, क्या आप यहाँ कर सकते हैं, सबके बारे में दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले डिविडेंड के बारे में आपको बता दूं, डिविडेंड है इलेवन रुपीज एटी फोर पैसा का, ये इतना का डिविडेंड है और बहुत ही जल्दी डेट है 28 जुलाई, ये एक्स डिविडेंड डेट है, बुधवार का ही दिन है। तो अगर आपको डिविडेंड के लिए एलिजिबल होना है, अगर आप इंटरेस्टेड हैं या फिर अगर आपके पास ऑलरेडी स्टॉक है और बेचना नहीं चाहते हैं, तो फिर 28 जुलाई ये एक्स डिविडेंड डेट है, आपको ध्यान में रखना है। तो ये बुधवार का दिन है, 29 तारीख को रिकॉर्ड डेट है। अब 29 तारीख को एजीएम भी होने वाली है स्कैम्स की, तो वहां पर भी हमको बिजनेस को लेकर बहुत सारे आइडियाज और इंफॉर्मेशन मिलेगी। और यहाँ पर मैं पेमेंट के बारे में भी बता दूं कि कंपनी ने कहा है अगस्त 25 से अगस्त 30 के बीच में जो डिविडेंड है, ये जो इलेवन रुपीज एटी फोर पैसा का जो डिविडेंड है वो पे हो जाएगा। अब डिविडेंड के बारे में मैं बात करूं दोस्तों, पिछले साल पांच बार, जी हाँ पांच बार इंटरिम डिविडेंड उन्होंने पे किया है कैम्स ने, यहाँ पर आप देख सकते हैं पे किया हुआ है। अब कुछ डिविडेंड आपको नहीं मिले होंगे क्योंकि उस समय में लिस्टिंग नहीं हुई थी। अब लिस्टिंग के बाद ये कंपनी ने कहा है फोर्थ जो इंटरिम डिविडेंड है और फिफ्थ इंटरिम डिविडेंड है ये मिला है। मतलब जो पुराने इन्वेस्टर है उनको सिक्स रुपीज सेवेंटी फाइव पैसा और सेवन रुपीज सिक्सटी पैसा का डिविडेंड मिल चुका है और उसके अलावा इलेवन रुपीज एटी फोर पैसा का अभी का डिविडेंड है। लेकिन ये पांचों अगर मैं डिविडेंड को जोड़ता हूं दोस्तों तो ये फिफ्टी वन रुपीज से ऊपर का डिविडेंड हो रहा है, जो कि एक अच्छा खासा डिविडेंड कहा जा सकता है। अब हाईलाइट्स बता दूं दोस्तों, ये थर्टी ट्रिलियन का पूरा म्यूचुअल फंड की इंडस्ट्री है। थर्टी ट्रिलियन मतलब तीस लाख करोड़, जो कि बहुत बड़ा नंबर है। जस्ट मैं एक एग्जांपल दूं, जो जीएसटी कलेक्शन जो भारत में होता है वो लगभग अभी एक लाख करोड़ के आसपास हो रहा है हर महीने। तो तीस लाख करोड़ का पैसा म्यूचुअल फंड्स में है अभी। हाँ, ये बात है कि म्यूचुअल फंड्स भी अभी बहुत बढ़ गए हैं, तो उसकी वजह से एयूएम बहुत बढ़ गया है। अब उसमें भी आप देखेंगे लगभग तेरह लाख करोड़ के आसपास 12.93 ट्रिलियन जो है वो इक्विटी में पैसा है और बाकी का पैसा डेट फंड्स में, क्योंकि जो बड़े कॉर्पोरेट्स हैं तो वो जनरली डेट में पैसा वहां पर रखते हैं, तो इसलिए डेट भी अपने में एक बहुत ही बड़ी इंडस्ट्री है। अब इस साल में बहुत सारे रिडम्पशन हुए हैं, एसआईपी भी कैंसिल हुई है ये जो साल था, और हमने देखा है कि लोग अब म्यूचुअल फंड से थोड़ा सा इक्विटी की तरफ जा रहे हैं। ये पहले नौ महीने ऐसा हो रहा था, लेकिन जो जो जनवरी से मार्च का जो महीना था वहाँ पर हमने देखा अच्छा खासा यहाँ पर एसआईपी भी बढ़ी है। अब कैम्स यहाँ पर कहाँ यहाँ पर इंपॉर्टेंट रोल आता है, जो बड़े पाँच एसेट मैनेजर्स हैं, जैसे एसबीआई हुआ है, एचडीएफसी हुआ, आईसीआईसीआई हुआ, कोटक हुआ, तो वो इसी के ही क्लाइंट है। और कैम्स जो है एक डेट फ्री बिजनेस है। आपको मैं इंपॉर्टेंट आंकड़े बताऊँ, 705 करोड़ का इसका रेवेन्यू है ऑपरेशन से, प्रॉफिट बिफोर टैक्स 274 करोड़ का है, जो कि पिछले साल के मुकाबले 11% बढ़ा है। 205 करोड़ का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, मतलब ये जो चोखा जो न, न, जो एक तरीके से नफा जो बोलते हैं वो 205 करोड़ का है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 19.4% का है। ऑपरेटिंग एबिटा 38.7% का और रिटर्न ऑन नेटवर्थ यहाँ पर ऑलमोस्ट 40% की है। मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको वैल्यू मिल रही होगी। आप हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप जो है उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपको यहाँ पर नॉलेज आ रही है दोस्तों, हमारा जो चैनल है वहाँ पर भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब ये एक बहुत बड़ा फिगर है 69%। जी हाँ, आरटीए की जो मार्केट है, अब आरटीए में क्या काम होता है वो मैं आपको थोड़ी देर में बताऊँगा। 69% जो शेयर है, क्योंकि देखिए बड़े-बड़े म्यूचुअल फंड तो इन्हीं के साथ काम करते हैं। 69% जो मार्केट शेयर है एवरेज एसेट अंडर मैनेजमेंट के हिसाब से ये कैम्स के पास है। 272 जो है सर्विस सेंटर है, 25 स्टेट 5 यूनियन टेरिटरी में कैम्स का प्रेजेंस है। कुछ और आंकड़े आप देख सकते हैं, जो मैंने कहा था 30 लाख करोड़ की इंडस्ट्री है, तो उसमें से 22 लाख करोड़ लगभग 69% जो हो रहा है वो कौन कैम्स ही सर्विस कर रहा है। ये 31 मार्च तक के डेटा है। यहाँ पर आप देखेंगे 32 करोड़ से ज्यादा ट्रांजैक्शन वॉल्यूम्स हैं। एसआईपी बुक जो आप देख सकते हैं 21.5 मिलियन, मतलब 2 करोड़ से ऊपर की ये एसआईपी बुक है। एसआईपी ट्रांजैक्शन पूरे साल में इन्होंने 23 करोड़ से ज्यादा का एसआईपी ट्रांजैक्शन, ट्रांजैक्शन में बहुत सारे ट्रांजैक्शन यहाँ पर हो सकता है, आपने खरीदा, बेचा, आपने एसआईपी पॉज की, कुछ भी किया तो। और यहाँ पर यूनिक इन्वेस्टर जो है 1.6 करोड़ के हैं, तो ये बहुत बड़ा नंबर है। और दोस्तों यही बताया जा रहा है कि म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री जैसे जैसे भारत ग्रो होगा वैसे ग्रो करेगी। यहाँ मैं 138 करोड़ का तो नंबर नहीं लूँगा, बट फिर भी आप यहाँ पर देखिए यूनिक इन्वेस्टर्स अगर कैम्प्स के पास देख सकते हैं आप 1.66 करोड़, 1.7 करोड़ के आसपास है। तो ये नंबर जो है भविष्य में ये बढ़ेगा ही, क्योंकि इंडिया में इतना बड़ा ग्रोथ का स्कोप है। कैम्प्स अब करती क्या है, आरटीए है, रजिस्ट्रार जो ट्रांजैक्शन एजेंट है, तो जो भी आपके जो ट्रांजैक्शन है, समझ लीजिए आपको एसआईपी को पॉज करना है, ऐसे नई एसआईपी को लेना है, नया लमसम इन्वेस्टमेंट करना है, यहाँ तक कि आपको अपना एड्रेस चेंज करना है, आपको अपना मोबाइल नंबर चेंज करना है, आपको अपना ईमेल आईडी चेंज करना है, आपको ईमेल में अपनी स्टेटमेंट चाहिए, तो ये सब जो सर्विसेज है, ये सब जस्ट मैं आपके हमारे तक की बात कर रहा हूँ, ये सब जो सर्विसेज है ये कैम्स देती है। अगर आप म्यूचुअल फंड के डिस्ट्रीब्यूटर है तो आपका इम्पैनलमेंट है, आपका क्या ब्रोकरेज मिलेगा, उसका कंपटीशन, वो सब का भी काम ये करती है। तो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट काम है जो कैम्स का बिजनेस है। मतलब म्यूचुअल फंड अगर आप देख रहे हैं, अगर 10 साल में म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री ग्रो करेगी तो कहीं ना कहीं कैम्स का यहाँ बड़ा रोल होने वाला है। अब ये कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट आंकड़े हैं और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि किस हिसाब से यहाँ पर स्टॉक में अप्रोच किया जा सकता है। अब देखिए, अर्निंग पर शेयर पिछले तीन सालों में 27 से 35 से 42, अभी 42 है, ठीक है। अब स्टॉक का प्राइस अगर आप देखेंगे तो 3300 के पास है और ज्यादा बढ़ गया था, फिर बाद में स्टॉक थोड़ा सा करेक्ट हुआ है। अब देखिए, अब इसके हिसाब से देखें तो प्राइस अर्निंग मल्टीपल आप देखेंगे तो 70 से ऊपर हो जाता है, 77 के आसपास हो जाता है। डिविडेंड कंपनी दे रही है जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है, 22 से 12, 12 से फिर 51 रुपीज, तो एक ये जो डिविडेंड जो फाइनेंशियल ईयर में 51 का दिया है, जो कि एक अच्छा खासा डिविडेंड मैं कहूंगा। ये पूरे फाइनेंशियल ईयर जो हमने अभी पांच जो डेटा देखे, मतलब अप्रैल 2020 से मार्च 2021 के बीच में पांच बार कैम्स ने डिविडेंड यहां पर डिक्लेयर किया और पेमेंट किया 51 रुपीज। तो बार, तो जो 1200-1300 के आसपास जब इसका आप देखेंगे जब इसकी लिस्टिंग हुई थी तो, तो आप खैर 51 तो सबको मिला नहीं होगा क्योंकि तीन ही डिविडेंड जो थे वो पहले ही मिल गए थे, तो दो ही डिविडेंड है। तो ये एक चीज है कि एक अच्छा खासा डिविडेंड प्ले भी यहाँ पर है। बुक वैल्यू 105 की है, स्टॉक प्राइस है 3300, मतलब बुक वैल्यू 30 के ऊपर है, जो कि मुझे लगता है बहुत ही महंगी है। बाकी एबिटा मार्जिन 39% स्ट्रांग है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो मार्जिन है 37% स्ट्रांग है, रिटर्न ऑन नेटवर्थ 40% जो कि स्ट्रांग है। अब यहाँ पर मैं बाई करूंगा, देखिए मेरे जो हमारे जो यहाँ पर जो 34,000 जो सब्सक्राइबर्स है वो जानते ही हैं, जो long term investing, dividend investing, passive investing पर बिलीव करते हैं, वैल्यू इन्वेस्टिंग पर हम लोग बिलीव करते हैं, तो यहाँ पर मुझे थोड़ा कंफर्ट नहीं लग रहा है। देखिए 3300 के पास इसका स्टॉक प्राइस है, प्राइस टू बुक 35 है, प्राइस टू अर्निंग 78 है, जो हमने थोड़ी देर पहले देखा। तो वैल्यूएशन में शायद उतना कंफर्ट नहीं आ रहा है। अब कैम्स के बारे में मैं बात करूं कि कैश जनरेटिंग बिजनेस है, डिविडेंड पेइंग बिजनेस है और ग्रोइंग बिजनेस है, और ये तीन एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग चीज है। और मार्केट शेयर भी इसका 69% है। बड़े म्यूचुअल फंड चाहे वो एसबीआई हो, आईसीआईसीआई हो, एचडीएफसी हो, वो तो ग्रो करेंगे ही, तो वो ग्रो करेंगे तो यहाँ पर कैम्स भी यहाँ ग्रो करेगा ही, तो वो एक चीज है। ROC return on capital employed बहुत स्ट्रांग है, रिटर्न ऑन इक्विटी स्ट्रांग है, डेट जीरो डेट कंपनी। तो दोस्तों मेरे ख्याल से मेरे पोर्टफोलियो में ये कंपनी जरूर रहनी चाहिए, बट शायद इस प्राइस में नहीं, क्योंकि अगर इसमें एक अच्छा करेक्शन आता है, मुझे लगता है अगर पर्सनली मैं कहूँ मेरे लिए, क्योंकि देखिए मैं यहाँ दो दिन संडे मंडे का टारगेट मैं नहीं बताता हूँ, जो हमारे इनफैक्ट जो हमारे जो पेड जो कम्युनिटी मेंबर है वो भी जानते हैं कि हम यहाँ इंट्राडे वो सब की बात नहीं करते, मैं यहाँ पाँच सात दस साल की बात कर रहा हूँ। और उसके हिसाब से मैं देखूँ तो ये स्कीम बहुत जो उसके हिसाब से मैं देखूँ तो जो कैम्स का जो बिजनेस है, उसके जो म्यूचुअल फंड्स की जो स्कीम्स हैं वो बहुत ही अच्छा यहाँ पर ग्रो कर रही है, काम कर रही है। तो उस हिसाब से यहाँ पर मुझे लगता है कि थोड़ा सा करेक्शन मे बी 2400 या 2200 का जो लेवल्स है, थोड़ा सा फिर भी एक अच्छा लेवल होगा और उससे नीचे आए तो मेरे लिए तो बहुत अच्छा है, इस स्टॉक को बिल्कुल पोर्टफोलियो में मैं रख सकता हूं। लेकिन 3300 में मुझे लगता है थोड़ी मार्जिन ऑफ सेफ्टी मुझे नहीं मिलेगी। आप भी अपने व्यूज जरूर बताइए दोस्तों। दो तीन दिन के लिए व्यूज बता पाना बहुत ही मुश्किल है, बट लॉन्ग टर्म के लिए एक कैम्स, एक लॉन्ग टर्म की एक स्टोरी तो है ही, उसमें कोई दो राय नहीं है, मुझे ऐसा लगता है। आपने अपना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। Thank you very much दोस्तों।